Hello everyone, welcome to Future Times Coaching. कैसे हैं आप सभी लोग? और आप लोगों के लिए FUTURE TIMES COACHING लेकर आया है साइको टेस्ट के लिए एक अलग से बैच। क्या होता है साइको टेस्ट और क्या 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 चीज़ें आपको इसमें पढ़नी पड़ती है, ये सारे डिस्कशन के बारे में चर्चा करने वाले हैं आप लोगों के साथ गौतम सर, क्योंकि आपको पढ़ाएंगे यहाँ पे साइको टेस्ट के बारे में गौतम सर, जो कि बहुत कई वर्षों से लगातार पढ़ाते हुए आ रहे हैं। इनकी ऑफलाइन क्लासेस भी चलती थी सर की पटना में, इसके बाद इलाहाबाद में रेलवे के बहुत जो पुराने जो बैचेस थे यहाँ पे, जो 2016 में हुए थे एग्ज़ाम या फिर 17 वाले में, हर जगह जो बच्चे पास किए थे अपना प्री एग्ज़ाम और मेंस एग्ज़ाम, उन सभी के लोगों के लिए इन्होंने साइको टेस्ट अरेंज करवाया था। और ये पहली बार हो रहा है गौतम सर आप लोगों के लिए ऑनलाइन साइको टेस्ट की क्लास लेकर आ रहे हैं। बाकी पहले मैं गौतम सर को बुलाना चाहूँगा कि गौतम सर आएँ और बाकी इसके बारे में बताएं कितने तरीके के क्वेश्चन आते हैं, कितना टाइम लगता है। तो Gautam sir.
Thank you sir, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ तो बच्चों, आप सभी को मेरी तरफ से पहली बात तो प्रेम भरा नमस्कार। और देखिए एक्चुअली क्या है, सीबीटी टू का एग्जाम जो बच्चे क्वालिफाई कर लिए हैं, अब उनके लिए सबसे बड़ा पड़ाव क्या है आपका साइको टेस्ट। और जनरली मैं एक बात बताऊं तो साइको टेस्ट कोई पढ़ने की आवश्यकता है नहीं, किसी भी तरीके का कोई क्वेश्चन इसमें ऐसा नहीं आता है जो आप छोड़ दोगे। लेकिन होता क्या है ना, इसमें आपको जो क्वेश्चन की संख्या दी गई है और जो आपको टोटल मिनट अलॉट किए गए हैं, उसके बीच का आप रेशियो देखेंगे ना तो आप घबरा जाएंगे, ठीक है, कि इतने ढेर सारे क्वेश्चन और टाइमिंग हमको इतना मिला है। मतलब आप ये समझ लीजिए कि कहीं-कहीं पर आपको 40 क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सिर्फ 8 मिनट का समय मिलेगा। अब 8 मिनट में 40 क्वेश्चन बच्चे, माना कि आप अच्छी तरीके से रीजनिंग पढ़े हो या नॉन वर्बल यानी चित्रों वाले प्रश्नों से आपकी परिचय बड़ी अच्छी तरीके से है, लेकिन मात्र चित्र वाले ही प्रश्न आपके यहाँ पर नहीं आएंगे। तो हम जानते हैं कि सीबीटी टू की सफलता में जो बच्चे कैंडिडेट उसको क्वालिफाई कर चुके हैं, उसके बाद जो साइको टेस्ट उनका होगा, तो साइको टेस्ट एक्चुअली होता क्या है और साइको टेस्ट में कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इनका सिलेबस क्या है, फिर उसके बाद हम लोग इसके क्वेश्चन पर इंट्रो करेंगे कि कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं। तो देखिए बेसिकली क्या है साइको टेस्ट, सबसे पहला क्वेश्चन ये है साइको टेस्ट क्या है। साइको मतलब जानते हो ना आप, ये मनोविज्ञान, आपके मन की दशा को पहचानने का एक तरीका होता है। जैसे दो व्यक्ति आपस में बात कर रहे हैं, one is in mute condition, एक बहुत शांत अवस्था में खड़ा और दूसरा लगातार बोलता चला जा रहा है। तो आपने देखा होगा कि सामने जो म्यूट है, एकदम चुपचाप है, वो सामने वाले की आंखों में आंख डाल के उसको पढ़ने की कोशिश करना चाहता है, है ना। मतलब आप जैसे किसी, अ, कभी पुलिस स्टेशन जाइए तो जो वहां पे थानेदार या जो वहां पे दरोगा होते हैं वो मुजरिम की आंखों में आंखें डालकर बस देखते रहते हैं, वो सारी चीजें ऑब्जर्व करते हैं कि जो ये बातें बोल रहा है साइकोलॉजिकली, वो दरोगा साइकोलॉजिकली टेस्ट करता है कि क्या ये बातें सत्य बोल रहा है या झूठ बोल रहा है। और बहुत जल्दी वो डिफाइन भी कर लेते हैं कि नहीं तुम बातें झूठ बोल रहे हो, सत्य बोल रहे हो।
तो साइको टेस्ट आपके रेलवे में जो होते हैं उसके डिफरेंट पार्ट, उसका सिलेबस क्या है, उन सब बारे में मैं डिस्कस करूंगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम जो साइको टेस्ट आपका कंडक्ट कराएगा। जैसे आप कोई एग्जाम देने जाते हो तो टीसीएस हो गया या आईबीपीएस हो गया, ऐसी संस्थाओं का नाम आपने सुना होगा जो आपके एग्जाम को कंडक्ट कराते हैं पूरी तरीके से। वैसे ही जो आपका साइको टेस्ट होता है, ये साइको टेस्ट आपका आरडीएसओ कंडक्ट कराता है बच्चे, याद रखिएगा। ये कौन कंडक्ट कराता है? आरडीएसओ कंडक्ट कराता है, यानी research design and standard organisation. ये इस ऑर्गेनाइजेशन का पूरा नाम है। ये RDSO is completely responsible to make your question paper. Psychology test जो भी होगा उसमें जैसे भी क्वेश्चंस आएंगे वो कौन कराएगा? आरडीएसओ कराएगा। तो एक तो ये हो गया कि भाई आरडीएसओ मतलब पूरी तरीके से इसके कंट्रोल में है कि साइको टेस्ट ये कराएगा, ठीक है। अब और आगे हम जानते हैं तो कुछ क्वेश्चन बच्चों के ये होते हैं कि सर साइको टेस्ट में रिजर्वेशन होता है। जैसे मान लो one is from the general category, कोई ओबीसी कैटेगरी का है, कोई एससी कैटेगरी का है, कोई एसटी कैटेगरी का है। तो क्या सर जैसे एग्जाम जब हम देते हैं तो हमें वहां पर आरक्षण मिलता है, क्या साइको टेस्ट में भी किसी तरीके का आरक्षण होगा? मेरा जवाब यहां पर होगा नहीं, आपको यहां पर किसी तरीके का कोई आरक्षण नहीं मिलेगा बच्चे, इस बात को ध्यान रखिएगा। कोई रिजर्वेशन आपको यहां पर नहीं मिलेगा, कोई भी किसी तरीके का रिजर्वेशन नहीं मिलेगा। दूसरा पॉइंट आपके दिमाग में, साइको टेस्ट देने से पहले आप इन सब बातों को एकदम अपने दिमाग में सेट कर लीजिए, क्योंकि यहां पर ना तो आपको कोई कागज मिलेगा, ना ही आपको कोई यहां पर पेन मिलेगा। यहां पर सारा खेल किस चीज का है? आपके दिमाग का है, आपके मस्तिष्क का है, आपकी आंखों का है, आपके सोच का है, आपके विचार का है। जितनी तेज आप मस्तिष्क चलाएंगे, जितना तेज आपकी आंखें पढ़ेंगे, उतना तेज आप आंसर पर अपना प्राप्ति करते जाएंगे, और जितना धीमे होंगे इसमें उतना ही आपसे क्वेश्चन छूटता चला जाएगा या गलत होने की पॉसिबिलिटी होगी। सेकेंड पार्ट में यह बता दूं कि क्या साइको टेस्ट में सर नेगेटिव मार्केट होता है? बेटा दब के एकदम क्वेश्चन पर टिक लगाना, ठीक है, दब के एकदम क्वेश्चन अटेम्प्ट करना। एक सौ पैंसठ क्वेश्चन आपको इसमें मिलेंगे, सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करना। अपने दिमाग से, जहन से इस बात को कंप्लीटली निकाल के फेंकिए, किसी भी तरीके का कोई नेगेटिव मार्किंग आपका साइको टेस्ट में नहीं होता है। अपने दिमाग में इस बात को रखिएगा। एक सौ पैंसठ क्वेश्चन आएंगे और ये एक सौ पैंसठ क्वेश्चन का डिवीजन किस तरीके से आरडीएसओ करेगा वो मैं अभी आपको वन बाय वन सब कुछ बताता चलूंगा। फिर उसके बाद अब क्वेश्चन ये आता है कि सर सिलेबस क्या है? साइको टेस्ट अगर हम पढ़ रहे हैं तो हमें किन किन चीजों को पढ़ना चाहिए। जैसे आप मैथ्स पढ़ते हैं तो मैथ्स में एक इंडेक्स होता है, रेशियो हो गया, परसेंटेज हो गया, ठीक है, एलिगेशन हो गया, प्रॉफिट एंड लॉस हो गया, वर्क एंड टाइम हो गया, पाइप एंड सिस्टम हो गया, डिस्टेंस एंड वो हो गया, मतलब ये सारे मेंसुरेशन हो गया, ज्योमेट्री हो गया, ये सारी चीजें आपके इंडेक्स में रहती हैं कि मुझे इन इन पार्ट को पढ़ना है। सबसे पहले तो किताब का जो इंडेक्स वाला पार्ट होता है ना, उसको अच्छी तरीके से दस से पंद्रह बार पढ़ा करिए। आप रीजनिंग पढ़ते हैं तो आपको पता है कि मुझे अल्फाबेट सेक्शन पढ़ना है, डिस्टेंस डायरेक्शन पढ़ना है, ब्लड रिलेशन पढ़ना है, कैलेंडर, क्लॉक, क्यूब, ये सब मुझे चैप्टर पढ़ने हैं, पजल पढ़ने हैं।
तो ये आपके कहां मिलते हैं? इंडेक्स में मिलते हैं। उसी को हम कहते हैं सिलेबस का अच्छी तरीके से विस्तारण करना, इसीलिए उसको विषय सूची यानी इंडेक्स कहा जाता है। वैसे ही जब आप यहाँ साइको टेस्ट देने जाओगे तो सबसे पहला क्वेश्चन ये बनेगा कि सर इसका सिलेबस क्या है, इसका सिलेबस क्या है। सर एक बार सिलेबस पे चर्चा थोड़ी अच्छे से कर दीजिए ताकि हम कभी कंफ्यूज ना हो। तो देखो इसके सिलेबस को टोटल पांच भागों में बांटा गया है, one two three four and five, ठीक है। इन पांच भागों में सबसे पहला पार्ट जो रखा गया है वो है इंटेलिजेंस टेस्ट, बुद्धि परीक्षण जिसको हम कहते हैं। और ये इंटेलिजेंस टेस्ट जो बच्चा मुझसे या किसी और से रीजनिंग पूरा पढ़ा हुआ है, एग्जाम को क्वालिफाई जिसने किया है, उसने रीजनिंग जहां भी पढ़ा होगा, उस रीजनिंग पार्ट में जो नॉन वर्बल सेक्शन यानी आकृतियों से संबंधित जो क्वेश्चन होते हैं वहां पर उसको इंटेलिजेंस टेस्ट के क्वेश्चन मिल चुके होंगे। मतलब इस वाले पार्ट में आपको बहुत ज्यादा मेहनत करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि पूरे साइकोलॉजी में सबसे इजी लेवल अगर किसी की बात मैं करूं तो सबसे इजी लेवल आपके लिए यही होगा। मेरे लिए बहुत ईजी है क्योंकि मैंने बच्चों को पढ़ाया है और देखते ही आंसर कैसे निकालते हैं ये मैंने बताया है। तो I hope so जो बच्चे <clears throat> कहीं और से पढ़े होंगे या जो मेरे अन, अन, मेरे गाइडेंस में चले हैं वो इन क्वेश्चनों को बड़े आसानी से कर ले जाएंगे, इसमें कोई समस्या नहीं आएगी। ठीक है, अभी हम ये भी चर्चा करेंगे वन बाय वन कि हर एक टॉपिक से, हर एक सिलेबस के पार्ट से, इन पांच पॉइंट से कितने क्वेश्चन और कितने मिनट होंगे, जिसको देख के आप बहुत आश्चर्यचकित हो जाओगे कि सर इतने मिनट में इतने क्वेश्चन हम करेंगे कैसे। दूसरे पार्ट में आपका आएगा सेलेक्टिव अटेंशन टेस्ट, जिसको हम कहते हैं चयनात्मक प्रश्न या चयनात्मक जांच आपकी की जाएगी। अब ये क्वेश्चन कैसे होते हैं सर, आते हैं बात करते हैं। फिर आपका आता है एक स्पाइटल स्कैनिंग टेस्ट, जिसको हम स्थानिक क्षमता कहते हैं। ठीक है, स्पाइटल मतलब तुरंत स्पॉट करने वाली बात मैं कर रहा हूं, तुरंत स्पॉट करने वाली बात मैं कर रहा हूं। इंफॉर्मेशन ऑर्डरिंग टेस्ट, निर्देश समझने की योग्यता की जांच, और फिर आपका आएगा पर्सनालिटी टेस्ट यानी व्यक्तिगत जांच। इन पांच सेगमेंट से मिलाकर आपका साइको टेस्ट होगा, जिसमें पहले पार्ट की अगर मैं बात करूं तो यहां पर इंटेलिजेंस टेस्ट यानी बुद्धि जांच परीक्षण होगी, जिसमें आपको टोटल 35 क्वेश्चंस मिलेंगे। कितने क्वेश्चन? 35 क्वेश्चन मिलेंगे। और समय का ध्यान रखिएगा, आपको कितने मिनट मिलेंगे? 10 मिनट मिलेंगे। सर ये इंटेलिजेंस टेस्ट होता क्या है, हम कैसे इसको पहचानेंगे, इसमें कैसे क्वेश्चंस आएंगे, वो सारी बातें तो मैं बताऊंगा। स्थिति की जांच करना, आपके, आपकी मनोदशा, आप किसी परिस्थिति में फंस गए हो, उस स्थिति में आप कैसा रिएक्ट करते हो। जैसे आप मान लो कि आपने कोई क्राइम किया और क्राइम करने के बाद आपको कोर्ट में कटघरा जो होता है वहां पर खड़ा कर दिया गया, सामने एक जज है, सामने एक वकील है, वकील जज से आपके फेवर में या आपके डिसफेवर में, आपके हित में या अहित में बातें कर रहा है, तो क्या आप वहां पर बोलने के लिए सक्षम हो? जब तक आपको जज नहीं कहेगा तब तक आप वहां पर बोल नहीं सकते हो, या जब तक आपसे कुछ पूछा नहीं जाएगा तब तक आप वहां पर अपनी मर्जी से नहीं बोल सकते हो, क्योंकि वो कोर्ट का उल्लंघन होता है। तो वहां पर आप क्या करते हो, आप आपके लॉयर ने या आपके अगेंस्ट में या आपके फेवर में आपका लॉयर जो भी बोल रहा है ना, आप उस चीजों को सुनते हो और मन ही मन मन ही मन ये रिकॉर्ड करते चलते हो कि किन पॉइंट को इसने सही बोला है और किस पॉइंट को इसने गलत बोला है, उसे कहते हैं हम स्थिति परीक्षण टेस्ट। ठीक है, यहां पर आपकी बुद्धि का परीक्षण इस प्रकार से किया जाएगा, तो ऐसे क्वेश्चंस इसमें आएंगे। उसके बाद अगर मैं बात करता हूं तो दूसरा आपके सामने आएगा सेलेक्टिव अटेंशन टेस्ट इन चयनात्मक। यहां पर आपको किसी भी संख्या को जोड़ने के लिए कहा जा सकता है। मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल मैंने यहां पर एक सीरीज इस तरीके से लिख दिया, ठीक है, मैंने यहां लिख दिया दो लिख दिया, पांच लिख दिया, आठ लिख दिया, छह लिख दिया, नौ लिख दिया और चार लिख दिया। ठीक है, अब उसके बाद मैंने यहां पर कहा, आपसे पूछ लिया, मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा कि विषम संख्याओं का यानी ऑड नंबर का पूरा योगफल बताइए क्या होगा, विषम संख्याओं का योगफल क्या होगा। तो जोड़ने के लिए कह रहा है, अब आपको पता होना चाहिए विषम संख्या, जो कि जनरल सी बात है, सभी को पता रहता है। विषम संख्या पांच हो गया, विषम संख्या नौ हो गया, और आप इन दोनों को जोड़ोगे तो नौ और पांच कितना हुआ, आपका आंसर क्या आना चाहिए था, चौदह आना चाहिए था। या फिर आपसे कहेगा कि सम संख्याओं का योगफल बताइए, तो आपको पता होना चाहिए कि सम संख्याएं कौन-कौन सी हैं, और आप कहोगे सर दो ले लो, आठ ले लो, आठ के बाद छह ले लो और छह के बाद चार ले लिए। और इसको बहुत तेजी से आपको जोड़ना पड़ेगा कि आठ और दो दस हुआ, छह और चार दस हुआ, टोटल बीस हुआ। और ये जो यहां पर आप सांसें रोक रहे हो ना कि आठ और दो दस हुआ, ये आठ और दो और जो आपने लगाया है ना, ये जो और वर्ड लगाया है, ये और भी आपके लिए वहां पर खतरनाक हो जाएगा, क्योंकि आप देख रहे हो कि यहां पर जो क्वेश्चन आएंगे उसके लिए समय कितना मिला है, दस मिनट मिला है। प्रश्न कितने हैं, तीस प्रश्न हैं। भाई साहब एक मिनट में आपको तीन क्वेश्चन करना पड़ेगा, मतलब आपकी स्पीड क्या होनी चाहिए। आप ये जो आठ और दो बोले हो ना, इस और को हटाइए, आठ दो दस, लिटरली बिलीव it करिए, इसको जब आप प्रैक्टिकली करोगे ना तब आपको समझ में आएगा कि हाँ जी सर आप एकदम सही कह रहे हो, हमें ऐसे ही चलना पड़ेगा। तो ये आपको यहां पर सेलेक्टिव अटेंशन टेस्ट होगा। उसके बाद थर्ड पार्ट, पार्ट में आओगे तो आपका स्पाइटल स्कैनिंग टेस्ट है, जहां पर स्थानिक क्षमता है, और इसमें टोटल कितने प्रश्न आएंगे, तो टोटल इसमें 40 प्रश्न आएंगे, और इसको करने के लिए आपको कितना मिनट मिलेगा, 8 मिनट। और इस 40 क्वेश्चन को चार भागों में डिवाइड करके एग्जामिनर आपसे पूछेगा, मतलब 10-10 के चार उपखंड होंगे। 40 एक सेगमेंट हो गया, खंड हो गया, उसके उपखंड क्या होंगे, 10-10 के होंगे, मतलब टोटल मिला के आपको 40 क्वेश्चन कितने मिनट में करना है बच्चे, 8 मिनट में करना। सर इसके क्वेश्चन कैसे होंगे अभी डिस्कस करेंगे हम लोग। उसके बाद जब आप इंफॉर्मेशन ऑर्डरिंग पर आओगे, निर्देश समझने की योग्यता की जांच, तो 25 क्वेश्चन है इसमें, और टोटल कितने मिनट मिलेंगे, 10 मिनट। आप देख रहे हो ना, हर एक मिनट में तकरीबन आपको ढाई, तीन, चार ऐसे रेशियो में क्वेश्चन करने पड़ेंगे। जहां पर 40 क्वेश्चन और 8 मिनट मिलेगा, वहां पर आप आठ, एक मिनट में आपको 5 क्वेश्चन करना पड़ेगा। तो एक मिनट में 5 क्वेश्चन वही कर पाएगा जिसने एकदम अच्छे तरीके से प्रैक्टिस किया हो, जिसने एकदम अच्छे तरीके से पॉइंट वाइज सारी चीजों को नोट किया हो और खूब जमकर प्रैक्टिस किया हो।
पेन, कॉपी, पेपर कुछ नहीं मिलेगा आपको सेंटर हॉल पर, आपको ऐसे ही जाना है और वहां पर ऐसे ही परफॉर्म करके आना है। मतलब खाली हाथ जाओगे और परफॉर्म करना, ना कोई अस्त्र रहेगा और ना ही किसी प्रकार का कोई शस्त्र रहेगा। तो बी प्रिपेयर्ड गाइस, ये एग्जाम जो है आपका अंतिम पड़ाव है। इस पड़ाव के बाद आपका फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा। आपको यह भी मैं बता दूं कि तकरीबन, मतलब ये समझ लो कि आपके पास छप्पन हजार बच्चे कुल इन्वॉल्व होंगे इसमें, और इस छप, मतलब फाइनल की बात मैं कर रहा हूं, इस छप्पन हजार में से एक आपको आना है, ठीक है, क्योंकि जो पोस्ट है उसके हिसाब से अगर सत्तर मैं मान लूं, ठीक है, तो आपको उनमें से एक बनकर आना है। वेल छोड़िए, उसके ऊपर अभी हम डिस्कस कर लेंगे। तो यहां पच्चीस क्वेश्चन और आपके दस मिनट है, और फिर आपका पर्सनालिटी टेस्ट, व्यक्तिगत जांच होगी। अब व्यक्तिगत जांच में सर कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है, व्यक्तिगत जांच में आपसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जैसे मान लीजिए मैंने यहां पर लिखा कि शराब पीना, शराब का सेवन करना स्वास्थ्य के लिए, स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, और ऑप्शन आपको पहला दे दिया ए कभी कभी, ठीक है, कभी कभी, बी दे दिया कभी नहीं, कभी नहीं, ठीक है, सी दे दिया <clears throat> सदैव, सदैव, डी दे दिया दिन में, दिन में, दिन में एक बार, दिन में एक बार, या ऐसा कुछ ऑप्शन बना दिया। तो आप अब यहां पर सोचोगे यार ऐसा तो नहीं है, alcohol is good for health, अगर हम उसको एक मेडिसिन की तरीके से यूज करेंगे तो that is excellent for the body, और ये हमारी एनर्जी को आ, मतलब हर तरीके से सेव करेगा और गुड फॉर हेल्थ ऑल्सो, है ना। लेकिन यहां पर आपको शराब का स्वास्थ्य हानिकारक है, कभी-कभी हानिकारक होता है सेवन करने से, कभी नहीं हानिकारक होता है, सदैव हानिकारक होता है, या दिन में एक बार अगर इसका सेवन करेंगे तो हानिकारक होता है। तो यू हैव टू मतलब very punctual about the statement, you have to very concentrate about the sentence कि आपको क्या जवाब देना है। क्या आपको, क्या आपको धारा एक सौ चौवालीस लगने के बाद कहीं भीड़ में खड़ा होना चाहिए? ऑप्शन दे देगा, कभी-कभी खड़े हो सकते हैं, कभी नहीं खड़े हो सकते हैं, सदैव खड़े हो सकते हैं, दो लोग के साथ खड़े हो सकते हैं। अटेंटिव होना चाहिए आपका, बहुत हार्ड नहीं होगा, बहुत इजी लेवल का होगा, बहुत इजी लेवल का, लेकिन उसमें भी आपको क्विकली आंसर देना है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि पैंतीस क्वेश्चन और कितने मिनट है, दस मिनट है, ठीक है। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो बेटा कुल आपके पास कितने प्रश्न आएंगे, एक सौ पैंसठ प्रश्न आएंगे, और सारे मिनटों को आप यहां पर जोड़ लीजिएगा। ये आपको यहां पर दस मिनट मिल रहा है, यहां पर दस मिनट मिल रहा है, यहां पर आठ मिनट मिल रहा है। कितने मिनट हो गए टोटल, जल्दी जोड़ के बताओ, अट्ठाईस, और ये दस मिनट अड़तीस मिनट मिले, और अड़तीस दस अड़तालीस मिनट मिले, मतलब आपको फाइनली जो पूरा टाइम मिलेगा वो कितना मिलेगा, अड़तालीस मिनट आपको यहां पर मिलेगा। इस एक सौ पैंसठ क्वेश्चन को करने के लिए आपको कितना मिलेगा, जो भी आपने जोड़ा था, अड़तालीस मिनट आपको मिलेगा। तो गाइस आपको पता ही है अड़तालीस क्वेश्चन, अड़तालीस मिनट में एक सौ पैंसठ क्वेश्चन अगर हमें करना है तो हमें बहुत शानदार तैयारी अपनी करके जानी पड़ेगी।
जरूरी नहीं है आप इस बैच को परचेस करो, लेकिन मैं आपके लिए psycho test future times coaching के एप्लीकेशन पर पहली बार लेकर आ रहा हूं, ठीक है, फ्यूचर टाइम एप्लीकेशन पर। इससे पहले साइको टेस्ट इलाहाबाद में, बनारस में, पटना में कई जगह साइको टेस्ट की क्लास चली है। जब ऑफलाइन क्लासेस चलती थी, ऑफलाइन पेपर होता था, अब तो ये ऑनलाइन पेपर है, आपको पता ही है। तो ऑनलाइन के माध्यम से ही इसको हमें समझना है कि कैसे कैसे क्वेश्चन आएंगे और कैसे कैसे हम उसको समझेंगे। एक छोटा सा मैं इंट्रो आपको क्वेश्चन का दिखाता हूं, छोटा सा इंट्रो मैं आपको एक क्वेश्चन का दिखाता हूं। जैसे मान लीजिए कि मैंने आपसे कहा कि ये एक वर्ग बना है, ठीक है, ये एक वर्ग बना है और इसमें इस तरीके से मैंने लाइन खींच दिया, ठीक है, लाइन खींच दिया। यहां पर मैंने इस तरीके से कुछ बना दिया है, ठीक है, यहां पर मैंने इस तरीके से बना दिया जिसमें वन लिखा है, टू लिखा है, थ्री लिखा है, और यहां पर मैंने लिखा A B C D E F G H I J K L और एल तक लिखा है। अब इस क्वेश्चन को देखकर आपके दिमाग में ये सीधा सीधा रास्ता पता होना चाहिए। इस क्वेश्चन को देखकर आपके दिमाग में एकदम सीधा सीधा बात ये पता होना चाहिए कि सर हमें करना क्या है इस क्वेश्चन में, करना क्या है। तो देखो, पहले से अगर आपको पढ़े हो तब तो कोई बात ही नहीं, नहीं पढ़े हो तो इस बात को जान लीजिए। यहां पर ये जो गोला रिप्रेजेंट करता है ना, ये रुकावट को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है, रुकावट को रिप्रेजेंट करता है। और ये जो स्क्वायर रिप्रेजेंट कर रहा है ना, इस तरीके से जो बना हुआ है, इसकी बात मैं कर रहा हूं, ये जो बना हुआ है ये मकान को रिप्रेजेंट कर रहा है, मकान को रिप्रेजेंट कर रहा है। और मैंने आपसे ये पूछा कि अगर मुझे ए से, अगर मुझे ए से के तक जाना है, ए से कहां तक जाना है, के तक जाना है, तो मुझे कितनी बार मुड़ना पड़ेगा। और <clears throat> कम वाला बताना है, याद रखिएगा, कितनी बार मुड़ना पड़ेगा। तो मतलब एक बात बताओ, अगर मैं ए से चलना स्टार्ट करूं बच्चे, अगर मैं यहां से चलना स्टार्ट करूं तो के कहां है, यहां तक है, मुझे यहां तक आना है। और यहां तक आने का मतलब एक बात बताओ, अगर तुम इस रास्ते से चलोगे तो यहां पर क्या लगा है, रुकावट लगा है। यहां पे क्या लगा है, रुकावट लगा है। तो रुकावट की तरफ तो आप जा नहीं सकते हो, मतलब ये रास्ता ही गलत है आपका, ये रास्ता ही गलत है आपका। अब यहां से अगर तुम सीधे यहां तक चले आओ, सीधे यहां तक चले आओ तो तुम के तक आ रहे हो, मतलब कितनी बार मुड़ने की आवश्यकता पड़ी, एक भी बार मुड़ने की आवश्यकता नहीं पड़ी। यही अगर आपसे पूछ लेता कि अगर आप ए से लेकर जी तक जाओगे, ए से लेकर जी तक जाओगे तो सबसे नजदीक का मकान कौन सा होगा, सबसे नजदीकी मकान कौन सा होगा, तो आपको पता होना चाहिए ए यहां है और जी यहां है, ठीक है, और मुझे ए से जी तक आना है, तो रास्ता कौन सा चुनोगे, रास्ता कौन सा चुनोगे। मान लो मैं यहां भी रुकावट एक डाल देता हूं, क्योंकि आपकी निगाह वहां से वहां तक पहुंची होगी, मुझे पता है, मैं वहां एक रुकावट डाल देता हूं। अब आप किस रास्ते से निकलोगे, तो आप क्या करोगे, सबसे पहले आप इधर जाओगे, फिर ये इधर आओगे, राइट, फिर इधर आओगे और फिर इधर आओगे। तो ए से जी तक जाने में, ए से जी तक जाने में सबसे नजदीक का मकान कौन सा है? तो आप इसको अगर मकान कहते हो तो यहां तक आने में सबसे नजदीक का मकान कौन सा मिला? दो मिला। और कितनी बार मुड़ना पड़ा? तो देखो बेटा, यहां से आप ये पहली बार मुड़े हो, यहां पर आप दूसरी बार मुड़े हो, यहां पर आप तीसरी बार मुड़े हो, तो तीन बार आपको मुड़ना पड़ा। तो ऐसे ही साइको में क्वेश्चन आते हैं बच्चे। बस बात यह है कि मैंने ये छोटा सा आपको दिया है, इससे बहुत बड़े क्वेश्चन आएंगे, क्योंकि छोटा रहेगा तो बच्चा बहुत जल्दी रीड कर लेगा, और <clears throat> बड़े के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा इसमें बहुत ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन की जरूरत है। तो हम लोग ऐसे ही क्वेश्चन के साथ साइको टेस्ट की शुरुआत कर रहे हैं FUTURE TIMES COACHING के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। और आप सभी लोग जो सीबीटी 2 में सफलता ले लिए हैं, 4-5 में स्टेशन मास्टर में, ठीक है, जिनकी उम्मीद आशा है कि वो असिस्टेंट लोको पायलट बने या फिर व्हाटएवर जो उन्होंने अपने लिए पोस्ट सोच रखा है, तो आपको पता है ना एक अच्छी मेहनत करनी है, क्योंकि 1, 2 और अब साइको टेस्ट के बाद ही आपका फाइनल मेरिट बनेगा। और इस मेरिट को बनाने में आपका ये लास्ट पड़ाव है बेटा। माता पिता का स्मरण करिए, ईश्वर का स्मरण करिए और अपने इस लास्ट पड़ाव के लिए एकदम जानदार शानदार तरीके से लग जाइए। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप बैच परचेस करिए, आप किसी भी किताब से प्रैक्टिस करिए, बस आपकी प्रैक्टिस अगर 40 क्वेश्चन 8 मिनट में है तो उसको 7 मिनट में लाने की कोशिश करिए, अगर 35 क्वेश्चन 10 मिनट में है तो उसको आप 9 मिनट में लाने की कोशिश करिए। ऐसा प्रयास करके आप जाइएगा, क्योंकि जहां भी आप जाओगे ना साइको टेस्ट देने के लिए, वो तुम्हारे घर जैसा एनवायरनमेंट नहीं रहेगा। वहां कई बच्चे साइको टेस्ट दे रहे होंगे और बहुत शोर सा होगा, बगल वाला भी स्पीड में करेगा, तो आपको पता ना बगल वाला जब स्पीड में करेगा तो अपने मुंह से कुछ साउंड सा निकालेगा, जैसे जोड़ना हुआ तो 8 2 10, 10 6 सो, 10 6 16, 16 4 20, 20 2 22, ऐसे ऐसे करेगा, और ऐसे ऐसे करेगा तो you can be embarrass there, आप वहां घबरा सकते हो। इसलिए थोड़ा सा शांति बनाकर आप साइको टेस्ट की तैयारी करिए। हम लोग मिलते हैं अपने साइको टेस्ट के बैच में। आप सभी को मेरी तरफ से जय हिंद और शुभकामनाएं साइको टेस्ट के लिए। धन्यवाद।